नमस्कार साथियों, मैं Amit Kapoor, parents association Jammu president. सबसे पहले आज का जो हमारा उद्देश्य है प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का, कुछ खुलासे करना विद प्रूफ। आज सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ मानसिक संतुलन जिनका बिगड़ा हुआ है कुछ लोगों का, वो ये कहते हैं कि Amit Kapoor की पेरेंट एसोसिएशन जो है वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो ये 2019 की हमारी parent association, all parent association जो है वो रजिस्टर्ड है। पहले उन मानसिक संतुलन बिगड़े हुए लोगों को कम से कम ये मैसेज हमारा पहुंचना चाहिए 2019 की। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि किस तरह की धांधलियां कुछ प्राइवेट स्कूलों के द्वारा की जा रही हैं, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। कुछ बाकी जो एजुकेशनिस्ट हैं हमारी, उनके साथ कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं। जो अच्छी एजुकेशन दे रहे हैं, एफएफसी की फिक्स हुई कमेटी के हिसाब से फीस ले रहे हैं, जहां उनके हिसाब से कोई यूनिफॉर्म और फीस का नेक्सस नहीं चला रहे, उनके साथ हमारी कोई लड़ाई नहीं। लेकिन जम्मू कश्मीर फीस फिक्सेशन कमेटी और एजुकेशन डिपार्टमेंट सबसे बड़ा डिफंक्ट डिपार्टमेंट इस टाइम बना हुआ है। मैं आपको बता दूं, मेरे पास प्रूफ पड़े हुए हैं। एक स्कूल की दो कंप्लेनें जाती हैं, एक निजी स्कूल की दो कंप्लेनें जाती हैं, एक कंप्लेन के ऊपर पूरी की पूरी इंक्वायरी टीम बिठाई जाती है। मैं एलजी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि एलजी साहब के ग्रीवेंस सेल में कंप्लेन गई और वहां से एक पूरी पूरी की पूरी कमेटी बिठाई गई। उस कमेटी ने, मैं सीओ सांबा को मैं सीओ सांबा को सल्यूट करता हूं और उनके जो प्रिंसिपल टीम थी उनको सल्यूट करता हूं। इतना अच्छी अच्छा काम और बिल्कुल सच्चाई के ऊपर उन्होंने एक रिपोर्ट बनाई और इकतालीस हजार रुपया, फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज पर बच्चे का वापस करने का एक्सेस फीस जो ली गई थी, इकतालीस हजार रुपया एक्स्ट्रा फीस पर स्टूडेंट का फर्स्ट क्लास का उन्होंने बनाया कि इन्होंने इकतालीस हजार रुपया पर स्टूडेंट से एक्स्ट्रा लिया है इस निजी स्कूल ने। ये सीओ सांबा की रिपोर्ट है, ये हमारी रिपोर्ट नहीं। सल्यूट है सीओ सांबा को। सेम स्कूल की कंप्लेन जाती है हमारे चेयरमैन सुनील हाले साहब के पास, इसी स्कूल की सुनील हाले साहब JKFFC के चेयरमैन, उनके पास सेम स्कूल की कंप्लेन जाती है कि सर हमसे दस हजार रुपया लेना था आपकी एफएफआरसी कमेटी की फीस के हिसाब से और सत्रह हजार दो सौ रुपया हमसे लिया गया है अलग अलग क्लासेस की। तो सुनील हाले साहब जनाब क्या करते हैं, आप सोच नहीं सकते। सुनील हाले साहब का फर्ज बनता था कि ऑलरेडी स्कूल की हमने इंक्वायरी टीम बनाई थी, टीम बता बनाई गई थी, उस टीम ने ऑलरेडी बताया है कि इकतालीस हजार रुपया पर बच्चे का एक्स्ट्रा फीस ली गई है, वो रिफंड करवानी है। तो उसके बाद दूसरी कंप्लेन भी उस स्कूल की आ जाती है और ऐसी पांच कंप्लेनें और भी स्कूल की चले जाती हैं कि ये पेरेंट्स को एक्सप्लॉयटेशन पेरेंट्स के साथ की जा रही है। लेकिन सुनील हाले साहब क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक सिंपल सा ऑर्डर निकाल देते हैं सेम स्कूल का कि आप अगर छह तारीख को वहां पे पेश नहीं हुए या दो तारीख को पेश नहीं हुए तो आपको एक परसेंट फाइन किया जाएगा।
तो आप मुझे बताइए कि इकतालीस हज़ार रुपया पर स्टूडेंट की फर्स्ट क्लास की पर स्टूडेंट का ऑर्डर निकाला है, रिपोर्ट बनाई गई है इन्हीं के सरकारी मुलाजिमों के द्वारा, सीईओ सांबा के द्वारा। उसके बाद सुनील हाले साहब दूसरी कंप्लेन पे ये ऑर्डर निकाल रहे हैं। तो मैं पूछना चाहता हूं, अगर 600 बच्चा है, अगर 600 बच्चा है, अदर क्लासेस की भी रिपोर्ट गई है कि हमसे भी ज़्यादा लिया गया है, तो 600 बच्चा है तो ये ढाई करोड़ रुपए के समथिंग, सिर्फ ढाई करोड़ नहीं। उसके बाद इन्होंने ओरिएंटेशन फीस और रजिस्ट्रेशन फीस, जो कि हमारे पास सभी फीसों के ऑर्डर है तेरह दस दो हज़ार बाईस का, तेरह दस दो हज़ार बाईस का, और इसी कमेटी का चेयरमैन एफएफआरसी का कि जितनी भी एक्स्ट्रा फीसें ली गई हैं वो रिफंड करवाई जाए। ये ऑर्डर निकाला था हमारे बड़े ही ईमानदार, बड़े ऑनेस्ट रिटायर्ड जस्टिस जनाब मुजफ्फर हुसैन अत्तर साहब ने, बड़ी ईमानदारी के साथ उन्होंने ये ऑर्डर निकाला था, जिन्होंने भी एक्स्ट्रा फीसें ली हैं तेरह दस दो हज़ार बाईस वो रिफंड करवाए। तो चेयरमैन एफएफआरसी सुनील हाले साहब का फर्ज बनता था कि इस, इस कमेटी, जो कमेटी की इंक्वायरी आई है उसके ऊपर एक्शन करना और सभी पेरेंट्स की फीसें वापस करवाना। लेकिन चेयरमैन साहब क्या कर रहे हैं, एक पेरेंट्स के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, जितने भी इनके पास कंप्लेनें गई एक पेरेंट्स के ऊपर ध्यान देकर स्कूल वालों से सेटिंग करवाकर और बाकी पेरेंट्स को ये, बाकी पेरेंट्स की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा। बाकी जो ढाई ढाई तीन तीन पांच पांच करोड़ रुपए का, दस दस करोड़ रुपए का उनका नेक्सस है रिफंड फीस का, उसके ऊपर कहीं ना कहीं हमें डाउट है कि सेटिंग करने की कोशिश की जा रही है। अगर सेटिंग करने की कोशिश नहीं की जा रही तो चेयरमैन एफएफआरसी तेरह दस दो हज़ार बाईस के ऑर्डर को इंप्लीमेंट क्यों नहीं करते? Chairman FFRC same same school, एक ही स्कूल की कंप्लेन होने के बाद इकतालीस हजार रुपया पर स्टूडेंट की रिफंड फीस का ऑर्डर, एक्सेस फीस का ऑर्डर आने के बाद, अपने ही सीईओ सांबा के ऑर्डर आने के बाद, तो क्यों फीस वापस नहीं करवाई गई सभी बच्चों को? क्यों एक परसेंट फाइन की बात की गई सिर्फ, और वो भी स्कूल जवाब दे, जब स्कूल ने ऑलरेडी जवाब दिया हुआ है, चेयरमैन कमेटी की पूरी, सॉरी सीईओ सांबा की पूरी टीम ने इंक्वायरी की है जिसमें तीन प्रिंसिपल्स थे, तो उसके बाद क्या संदेह रह जाता है, ये आप डिसाइड कीजिए। अब चेयरमैन एफएफआरसी सुनील हाले साहब क्या चेयरमैन की कुर्सी पर बैठने के काबिल हैं? क्या एक करोड़ पच्चीस लाख जनता का, उनकी बच्चों की फीसों का हक जो फैसला करने के वो क्या जायज हैं? क्या वो चेयरमैन कुर्सी पे बैठने के काबिल हैं? ये आप लोग जायज कीजिए।